Hello friends, welcome to my channel switchgear training classes. आज की इस वीडियो में हम एक अननोन फॉल्ट को ट्रबल शूट करने वाले हैं, जिसके अंदर हम पता लगाएंगे कि ये फॉल्ट का कारण क्या है। तो एक्चुअली फॉल्ट यहाँ पे ये है कि ये जो स्विच है, इस स्विच की मदद से ये जो exhaust Fan इस घर में लगा हुआ है ये ऑपरेट होता है, ठीक है। बट अभी मैंने स्विच को ऑन कर रखा है, ये ऑपरेट नहीं हो रहा है। तो आप देखेंगे मैंने स्विच को क्या कर रखा है, ऑन कर रखा है, बट ये जो exhaust Fan है ये चालू नहीं हो रहा। तो हम इसी को आज ट्रबल शूट करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम ये जानेंगे कि यहाँ से सप्लाई क्या उस exhaust Fan तक जा रही है। तो इसको चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, हम चलते हैं उस सप्लाई के पास। उससे पहले आप जो भी टूल्स यूज़ करो वो सभी क्या होने चाहिए, इंसुलेटिंग होने चाहिए, चाहे आप टेस्टर यूज़ करो या फिर आप यूज़ करो प्लायर। और साथ ही साथ अगर आप किसी सरफेस पे काम कर रहे हो तो आपके पैर में रबड़ के शूज़ या फिर आप किसी मैट पे खड़े हो सकते हो, ठीक है। प्रॉपर आपको ग्राउंड पे खड़ा नहीं होना, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अब चलते हैं हम उस सॉकेट के पास। तो बेसिकली आप देखेंगे ये बेड है, तो बेड पे मैं जूते लेके तो चढ़ नहीं सकता, तो हम अपने शूज़ को रिमूव कर देते हैं। और जैसा कि हम जानते हैं ये बेड वुडन का है, तो इस पर हमें शॉक तो लगेगा नहीं। तो हम चलते हैं सप्लाई के पास। तो बेसिकली हम अब यहाँ पे आ चुके हैं। तो सबसे पहले हम ये पता लगाएंगे कि क्या यहाँ पे सप्लाई आ रही है। अगर सप्लाई आ रही होगी तो बेसिकली फ़ैन के अंदर या फिर फ़ैन के आसपास कोई फॉल्ट होगा। अगर सप्लाई नहीं आ रही होगी इसका मतलब कहीं ना कहीं उस, उस स्विच के पास फॉल्ट होगा। तो सप्लाई चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ पे जो आपको बोल्ट दिख रहा है, इस बोल्ट को हमें क्या करना है, ओपन करना है। तो हम इसे ओपन कर लेते हैं अपने टेस्टर की मदद से। तो अब मैं इसको यहाँ रख देता हूँ और इस कवर को हम यहाँ से क्या कर लेते हैं, हटा लेते हैं। बट ये करने से पहले आप इंश्योर कर लेना कि आपका वो स्विच बंद होना चाहिए जिससे ये ऑपरेट होता है, अदरवाइज़ कोई भी फॉल्ट हुआ तो हो सकता है कि आपको शॉक लग जाए, ठीक है। तो एक बार हम क्रॉस वेरीफाई कर लेते हैं। चलते हैं उसी बोर्ड के पास। तो हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि ये स्विच ऑन है, बट हमें क्या करना है, ऑफ कर देना है, ठीक है। तो हमने क्या किया, अब इसको ओपन कर लिया है। तो अब हम इसको रिमूव करते हैं। तो जैसा हमने इसको रिमूव कर दिया, तो अभी हम यहाँ पे देख लेते हैं बेसिकली कंडेंसर को। कंडेंसर कहीं से डैमेज लग नहीं रहा, वो बेसिकली न्यू भी लग रहा है, तो ये डैमेज होने के चांसेस तो नहीं है, बट इसको हम चेक कर लेंगे। उसके बाद हम देखेंगे तीनों वायर्स को। तो अभी हमें क्या चेक करना है कि यहाँ पे सप्लाई आ रही कि नहीं आ रही है। तो हम जानते हैं कि सप्लाई की दो तार है यहाँ पे, जैसे कि आप देखिए दोनों तार सप्लाई की है। तो हम क्या करते हैं, ये दोनों जो टेप लगे इसको हम हटा लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो ये जो टेप लगे हुए हैं इसके ऊपर और ये जो टेप लगा है इसको हम हटा लेते हैं, ठीक है।
अब आप देखेंगे मैंने इसको रिमूव कर दिया इस, इस पर जो टेप लगी हुई थी। तो ये जो एक वायर है ये है और सेकंड जो वायर ये है। तो अब हम क्या चेक करेंगे, इसमें सप्लाई आ रही कि नहीं आई। तो उसके लिए क्या करेंगे, हम एक लैंप लेते हैं। ओके, तो ये है लैंप जिसका दो वायर है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ये हम दोनों वायर इस वायर पे टच करेंगे। तो एक मैं यहाँ लगाता हूँ, दूसरा हम कहाँ लगाते हैं, यहाँ पे। तो अब ये नहीं जल रहा है, क्यों? क्योंकि हमने स्विच को बंद कर रखा है तो सप्लाई आएगी नहीं। तो हम चलते हैं स्विच को ऑन करते हैं सबसे पहले, ठीक है। तो हमने स्विच को ऑन कर लिया, ठीक है। तो अब हम चलते हैं वापस वहीं पे, अगेन हम वही तार लेते हैं और क्या करते हैं, इन्हीं दोनों वायर पे क्या करते हैं, टच करते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पे, तो जैसे ही मैंने तार लगाया ये लैम्प ग्लो हो गया। इसका मतलब कि स्विच से सप्लाई तो आ रही है, तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हो सकता है फ़ैन में या फिर कंडेंसर में। तो चलिए इसको पता लगाएंगे कि ये क्यों हो रहा है। मतलब ये तो इंश्योर हो गया हमें कि सप्लाई यहाँ तक आ रही है। तो चलिए आगे चेक करते हैं इसको हम। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, हम ये सभी तार्स को यहाँ से रिमूव कर लेंगे, मतलब कंडेंसर भी हटा देंगे और मेन सप्लाई की तार भी हटा देंगे। बट जब भी आप मेन सप्लाई की वायर हटाओ, मीन जैसे आप मेन सप्लाई की वायर हटाओ, आप इस पर क्या लगा दो, टेप लगा दो, अदरवाइज़ ये आपस में शॉर्ट हो सकती है। उससे पहले आपको क्या करना है, स्विच को बंद करना है, ठीक है, क्योंकि हमने स्विच को ऑन कर रखा है अभी भी। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको स्विच को जाके ऑफ करना है, ठीक है। तो आप देखेंगे हमने क्या कर रखा था, स्विच को ऑन कर रखा था, इसको क्या कर लेते हैं हम, ऑफ कर लेते हैं, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, सभी तारें खोलनी है, ठीक है। तो आपको सभी तारें खोल के क्या करना है, इस पर टेप लगा देना है मेन सप्लाई की तार पे, ओके। तो चलिए इसको, इसको हम ऐसा डिस्कनेक्ट कर लेते हैं। ओके, तो जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पे कि मैंने सभी फैंस के तार अलग कर दिए और कंडेंसर को भी यहाँ से मैंने रिमूव कर दिया है और जो मेन सप्लाई की तार थी मैंने इस पर क्या लगा दिया है, आप देख सकते हैं मैंने टेप भी लगा दिया है ताकि आपस में शॉर्ट ना हो। तो अब हम क्या कर, करते हैं, सबसे पहले हम इस कंडेंसर को चेक कर लेते हैं, ठीक है। क्या पता कंडेंसर ख़राब हो, तो इसको चेक करने के क्या तरीके हैं, मतलब बेसिक सा जो सिंपल तरीका है वो ये है कि इसको आप किसी भी सॉकेट में लगाओ और आप इसकी साउंड को चेक करो, ठीक है। तो चलिए हम इसको चेक करते हैं। क्या करना है, इस कैपेसिटर को इस सॉकेट में लगाना है, बट एक चीज़ आपको ध्यान देनी है, इस कैपेसिटर को आपको कुछ सेकंड के लिए लगाना है, काफ़ी समय तक नहीं लगाना, अदरवाइज़ ये कैपेसिटर ब्लास्ट हो सकता है। तो अभी स्विच ऑन है, आप कैपेसिटर इसके अंदर लगाते हैं और तो अभी हमने क्या देखा, कैपेसिटर में काफ़ी अच्छी साउंड आई, इसका मतलब है कैपेसिटर ठीक है, हमें इसको रिप्लेस करने की ज़रूरत नहीं है। तो बेसिकली अब दिक्कत हो सकती है उस Exhaust Fan में, जो Exhaust Fan हमने देखा था। तो अब हम उसके पास चलते हैं, देखते हैं उसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है।
तो बेसिकली हम उसकी अब कॉइल चेक करेंगे, क्या पता दिक्कत हो सकती है इसकी कॉइल में। तो सीरीज़ लैम्प की मदद से हम इस exhaust Fan की जो कॉइल है इसको चेक करेंगे। तो उसके लिए हमें क्या चाहिए, सीरीज़ लैम्प चाहिए। तो चलिए वो लेके आते हैं हम। ये मेरे पास सीरीज़ लैंप है जिसकी मदद से मैं इस Exhaust Fan की कॉइल को चेक करने वाला हूँ। तो चलते हैं कॉइल के पास। तो जैसा कि हम जानते हैं, किसी भी मोटर के अंदर चार तारें होती हैं और उन चार तारों को हम तीन तारों में कन्वर्ट कर देते हैं, जिसमें से ये कॉमन है और ये दोनों स्टार्टिंग और एक ये रनिंग की है। तो जैसा कि हम जानते हैं कॉमन की तार से अगर हम चेक करेंगे तो दोनों पे आपका सीरीज लैम्प जलना चाहिए, बट यहाँ पे क्या हो रहा है, नहीं जल रहा है। ओके, तो कहीं ना कहीं इन दोनों में से किसी एक बारे में दिक्कत होगी। तो अगर मैं कॉमन से ब्लैक वाले को चेक करूँ तो भी नहीं जल रहा, इसका मतलब कहीं ना कहीं कॉमन के बारे में दिक्कत हो सकती है। और अगर मैं इस ब्लैक को और ग्रीन को शॉर्ट करता हूँ, इसका मतलब ये जल रहा है। तो कहीं ना कहीं मेरी जो दिक्कत है इस कॉइल के अंदर वो इस रेड वाले में दिक्कत है। मतलब इस रेड की जो तार है जो कि कॉमन है, इसकी कहीं से हो सकता है कि वाइंडिंग का इंसुलेशन डैमेज हो गया होगा, या फिर यहाँ पे इस वायर को जॉइंट कर रखा होगा आपके कॉइल से और वो पॉइंट जल गया होगा। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, इस फ़ैन को उतारेंगे और इसकी किट को चेक करेंगे, बट वो इस वीडियो में नहीं, अगली अपनी अगली वीडियो में इसको मैं अपलोड कर दूंगा। ओके, तो थैंक यू सो मच।